RRC group D के एग्जाम में हर शिफ्ट में दोस्तों इसी बुक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ये है दोस्तों एनसीईआरटी की एग्जाम्पलर, हूबहू ऑप्शन सहित ये क्वेश्चन वहाँ मिल जाएंगे आपको एग्जाम में। कोई भी सेट उठा के देख लीजिए जितने भी हुए हैं। तो आओ आज के आज हम ख़त्म करते हैं दोस्तों, एक चैप्टर बाय चैप्टर ख़त्म कर देंगे, तीन दिन में ख़त्म कर दी जाएगी ये जो आप, आपकी ncrt exampler है। तो आओ करते हैं आज इसमें दोस्तों पहला चैप्टर है आपका धातु से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है, मेटल और नॉन मेटल। तो ये सारे क्वेश्चन देखेंगे इस वीडियो में। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Prakash study में। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिए ताकि ऐसे क्वेश्चन आपको रट लेना है, नोट कर लेना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, धातुएं निम्नलिखित में से कौन सा गुण धर्म नहीं दर्शाती हैं? विद्युत चालकता, ध्वनि प्रकृति या विद्युतहीनता या तन्यता। तो दोस्तों जो धातुएं होती हैं हमारी, तो विद्युत की चालकता भी होती हैं, ये ध्वनि ध्वनि भी इनमें होती है। और दोस्तों तन्यता यानी अगर इनको हम लोग खींचते हैं लफती भी हैं, ठीक है, लेकिन विद्युतहीनता नहीं पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि धातुओं के पतले तार खींचे जाने के गुण को क्या कहते हैं? तो दोस्तों ये तन्यता होती है और अर्धावर्धनीयता सबसे अधिक सोना में पाई जाती है। एक ग्राम सोना में दोस्तों दो किलोमीटर इसको लंबा किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, फटाफट करेंगे। खाना पकाने के बर्तन बनाने के लिए एल्युमिनियम काम आता है, कौन से गुणधर्म इसके लिए उत्तरदायी होगा? तो दोस्तों उच्च ऊष्मीय ऊर्जा चालकता ये दोस्तों होता है, और उच्च विद्युत चालकता, विद्युत का कोई मतलब ही नहीं है यहाँ पे दोस्तों, क्योंकि यहाँ खाना पकाने की बात हो रही है। तन्यता और उच्च गलनांक, ठीक है दोस्तों, इसमें तन्यता की का कोई मतलब नहीं है तो और गलनांक की आवश्यकता होती है, क्योंकि अगर उच्च गलनांक नहीं होगा तो गल जाएगा खाना बनाते टाइम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पहला और चौथा। क्या हो जाएगा दोस्तों? पहला और चौथा, option number D. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी धातु ठंडे और गर्म जल में कोई अपक्रिया नहीं करती है? दोस्तों ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दोस्तों आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से जाकर आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सी धातु ठंडे गर्म जल में कोई अपक्रिया नहीं करती? तो दोस्तों लोहा है, कोई अपक्रिया नहीं करती। और सोडियम को आप लोग जानते हैं, मैग्नीशियम को जानते हैं, इनको मिट्टी के तेल में रखा जाता है, ये अपक्रिया कर लेती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? आयन तथा भाप लंबे समय तक अपक्रिया में आयन का निम्नलिखित में से कौन सा या ऑक्साइड प्राप्त होता है? तो दोस्तों ये थोड़ा सा ऑप्शन डाउट है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा F E three O four. क्या हो जाएगा दोस्तों? F E three O four इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या होता है जब कैल्शियम को जल के साथ अधिकृत किया जाता है तो क्या होता है? ये दोस्तों जल से क्रिया नहीं करता, तो दोस्तों ये गलत हो जाएगा, क्योंकि जल से कैल्शियम क्रिया कर लेता है, क्योंकि कैल्शियम ऑक्साइड तभी बनता है।
और फिर जल अभिक्रिया से प्रचंड अभिक्रिया करता है तो ये भी गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका जल से कम प्रचंड अभिक्रिया करता है, ये सही हो जाएगा। फिर बने हुए हाइड्रोजन गैस के बुलबुले कैल्शियम की सतह पर चिपक जाते हैं, ये भी सही हो जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर तीसरा और चौथा सही हो जाएगा। तो ये ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। आप लोगों को बताना है आप लोगों ने कितने सही किए NCRT exampler. ठीक है, धातुएं समानता अम्लों से क्रिया करके लवण और हाइड्रोजन गैस देती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल धातुएं मैग्नीशियम और एमजी अतिरिक्त से अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस देती हैं? इसका सही आंसर बताना है दोस्तों। इसका सही आंसर हो जाएगा option number C H N O three. क्या हो जाएगा? H N O three. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक्वारेजिया का संयोजन है। एक्वारेजिया का किसका संयोजन है दोस्तों बताना है। एच सी एल का है या एच एन ओ थ्री है या H C L H N O three या एच सी एल सांद्र एच एन ओ थ्री या तनु एच सी एल या तनु एच एन ओ थ्री। इसका सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी सांद्र एच सी एल, ठीक है, और सांद्र एच एन ओ थ्री, इनका अनुपात है थ्री अनुपात है वन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट निम्नलिखित में से कौन सी आयनिक यौगिक नहीं है? निम्नलिखित में कौन सी यौगिक आयनिक आयनिक यौगिक नहीं है? तो बताना है दोस्तों इसका सही आंसर एच के सी एल हो जाएगा या एच सी एल हो जाएगा। और इधर ऑप्शन दिखाता हूँ आपको, ये दोस्तों सी सी आई हो जाएगा, ठीक है, या तो सी सी आई हो जाएगा या एन ए सी एल हो जाएगा। इनमें से कौन सा सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नौ का? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पहला और तीसरा क्या हो जाएगा सी सी आई हो जाएगा, ठीक है, और दोस्तों वहाँ पे एच करके जो सी एल था वो हो जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा गुणधर्म समानता आयनिक यौगिक के द्वारा प्रदर्शित नहीं किया जाता है? इसका सही आंसर बताएं, जल के विलेयता तथा ठोस अवस्था में विद्युत चालकता या उच्च गलनांक एवं क्वथनांक गतिज अवस्था में विद्युत चालकता। इसका सही आंसर क्या है, क्वेश्चन नंबर दस का बताना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी, ठोस अवस्था में विद्युत चालकता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातुएं प्राकृतिक प्राकृतिक में प्राकृत अवस्था में पाई जाती हैं? ये बताना है। इसका सही आंसर कॉपर हो जाएगा या एयू हो जाएगा या जेड हो जाएगा या चांदी हो जाएगी। तो इसका सही आंसर बताना है ग्यारह का, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा इसका, जो आप हमारी धातुएं जो प्राकृतिक में मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं तो हमारी सोना और चांदी हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, एयू और ये दूसरा और चौथा हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, दूसरा ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित विधियों द्वारा धातुओं और परिष्कृत किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी धातुएं विद्युत परिष्कृतता द्वारा परिष्कृत किया जाता है? इसका सही आंसर बताना है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी पहला और दूसरा ए यू, आई और सी यू, ठीक है। क्या सही हो जाएगा, ए यू और सी यू सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इस क्वेश्चन नंबर दोस्तों तेरह देखेंगे।
तो तेरह नंबर क्वेश्चन क्या है दोस्तों, वायु में लंबे समय तक उद्वासन या सिल्वर की वस्तुएँ काली हो जाती हैं किस कारण से? तो दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि वायु में अगर चांदी को रख देते हैं तो सल्फर डाइऑक्साइड यानी सल्फर से क्रिया कर लेती है तो क्या बन जाता है दोस्तों, ये एजी सल्फाइड बन जाएगा। इसी तरह अंडे में अगर चांदी को रख देते हैं तो काला पड़ जाता है क्योंकि एजी सल्फाइड बना लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसी पतली परत में लेपन द्वारा आयन आयरन के जंग को बचाने के लिए गैल्वेनाइज गैल्वेनीकरण किसे कहते हैं? ये दोस्तों जिंक होता है, जिंक की परत चढ़ाई जाती है तभी उसमें आपका जो है जंग नहीं लगता है, इसी को गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे जीवन के लिए स्टेनलेस स्टील एक उपयोगी पदार्थ है। स्टेनलेस स्टील में आयरन को किन के साथ मिश्रित किया जाता है? इसका सही आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर पंद्रह का। तो इसका हो जाएगा निकिल और दोस्तों क्रोमियम। क्या हो जाएगा? निकिल और क्रोमियम को जीवन के लिए स्टे, स्टेनलेस स्टील एक उपयोगी पदार्थ है जो स्टे, स्टेनलेस स्टील में आयरन की किन किन के साथ मिश्रित किया जाता है। तो ये दोस्तों निकिल और क्रोमियम हो जाएगा। यदि कापर को वायु में खुला रखा जाता है तो वह चमकीला भूरा जो सतह होती है तो खो देता है और हरे रंग की परत प्राप्त करता है, जिसके कारण निर्माण के कारण होता है। किसके निर्माण के कारण होता है? तो दोस्तों काल कॉपर नाइट्राइट के कारण होता है। दोस्तों ये हो जाएगा सी यू एन ओ थ्री का होल ट्वाइस। क्या हो जाएगा? C U N O three का होल ट्वाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातुएँ समानता ठोस प्रकृति की होती हैं, निम्नलिखित में कौन सी धातुएँ कमरे में द्रव अवस्था में पाई जाती हैं? तो दोस्तों अभी सभी लोग जानते हैं कि दोस्तों जो आपकी पारा होती है तो धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है वो धातु है, और अधातु अगर पूछते हैं दोस्तों तो वो हो जाएगी ब्रोमियम। क्या हो जाएगी? ब्रोमीन हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी धातुएँ गलित अवस्था में क्लोराइड विद्युत, गलित अवस्था में क्लोराइड विद्युत अपघटन प्राप्त होता है? क्या है दोस्तों? गलित अवस्था में क्लोराइड विद्युत अपघटन प्राप्त होता है। इसका सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर 18 का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पहला और दूसरा यानी सोडियम और कैल्शियम सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित समानता धातुएँ चमकीली नहीं होती है। निम्नलिखित में कौन सी अधातु चमकीली होती है? अधातु कह रहा है समानता चमकीली नहीं होती, लेकिन कौन सी धातु चमकीली होती है? दोस्तों आयोडीन चमकीली होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से चार धातुएँ कौन सी उनमें लवण विलयन के अन्य तीन धातुएँ द्वारा विस्थापित किया जाता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों जिंक, क्योंकि जिंक दोस्तों सभी को विस्थापित कर देती है क्योंकि अपक्रियाशीलता इसकी ज़्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कह रहा है तीन चिन्हित परख नली ए बी सी, परख नली है तीन, जिसमें एच सी एल और दूसरे में सांद्र एच एन ओ थ्री और तीसरे में एच सी एल एवं सांद्र एच एन ओ थ्री का थ्री अनुपात एक मिश्रित किया जाता है। प्रत्येक में दो एम एल के लिए किए गए हैं। ठीक, प्रत्येक परख नली में धातु का एक छोटा टुकड़ा डाला जा, डाला जाता है। प्रत्येक परख नली में एक धातु का टुकड़ा डाला जाता है। परख नली ए तथा बी में कोई परिवर्तन नहीं होता, परंतु सी में धातु घुल जाता है, ऐसा क्यों? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, इसका सही आंसर दोस्तों क्या है आपको बताना है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए क्या हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मिश्र धातु है, एक मिश्र धातु क्या है? तो मिश्र धातु क्या होती है दोस्तों, ये समांगी मिश्रण होता है, क्योंकि समान मिक्स किया जाता है। मिश्र धातु यौगिक क्या होता है, जैसे O प्लस O मिला दिया जाए तो O2 बन जाता है, ये हो जाता है दोस्तों आपका एक यौगिक बन जाता है। तत्व आप लोग जानते हैं, जैसे हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, ये तत्व हो जाते हैं। विषमांगी मिश्रण वो हो जाते हैं, एक विषम जैसे बज, बजरी और दोस्तों कोई चीज़ मिला दिया जाए वो सिर्फ विषमांगी मिश्रण हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक विद्युत अपघटनी सेल बनता है। एक विद्युत अपघटनी सेल कैसे बनता है? ये दोस्तों जो होता है आपका जो एनोड होता है तो ये धनायन होता है, और जो कैथोड होता है तो ये ऋणायन होता है, यानी तीसरा और चौथा सही हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जिंक के विद्युत परिकृष परिकृषण के दौरान यह होता है। तो इसका 24 का सही आंसर बताना है। तो 24 का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, जितने भी दोस्त सही कर रहे हैं सही हो जाएगा। कैथोड पर निक्षेपित होता है। क्या है दोस्तों, कैथोड पर निक्षेपित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक तत्व ए मुलायम है, उसे चाकू से काटा जा सकता है, वायु के प्रति अत्यधिक क्रियाशील है और वायु में खुला नहीं रखा जाता है, जल में के साथ प्रचंड अभिक्रिया करता है। निम्नलिखित में कौन सी धातु है वो? दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि सोडियम को हम लोग तेल, मिट्टी के तेल में रखते हैं, ठीक है, इसीलिए क्योंकि वो अपक्रिया ना कर ले, क्योंकि वो ऑक्सीजन मतलब गैस से यानी ऑक्सीजन से प्रचंड अभिक्रिया करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, मिश्रित मिश्रित एक धातु एक अधातु तथा धातु एक धातु अथवा अधातु के साथ समांगी मिश्रण, निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु उसके अवयवों को एक अधातु रखती है? इसका सही आंसर बताना है। 26 का सही आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका स्टील हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, स्टील, स्टील सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैग्नियन मैग्नीशियम धातु के लिए निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है? मैग्नीशियम धातु के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? दोस्तों ये बताना है कि मैग्नीशियम के लिए निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत हो जाएगा। इसका सही आंसर बताना है दोस्तों आपको, इसका सही आंसर बताना है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। आप लोग देख पा रहे हैं कि यह ऑक्सीजन में चमकीली श्वेत ज्वाला के साथ जलती है, ठीक है, ये ऑक्सीजन में श्वेत ज्वाला के साथ जलती है। ऑप्शन नंबर बी में दी है, ये ठंडे जल में अभिक्रिया पर मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाती है, ये हाइड्रोजन गैस निकालती है। सी है गर्म जल में क्रिया करने से मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनाती है तथा हाइड्रोजन गैस निकलती है। डी है भाप से क्रिया करके मैग्नीशियम तथा हाइड्रोक्साइड बनाती है, ये हाइड्रोजन गैस निकालती है। इसका सही आंसर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 27 का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी यह ठंडे जल अभिक्रिया करके मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाती है और हाइड्रोजन गैस निकालती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु मरकरी और उसके एक अवयव के रूप में होती है? कौन सी धातु मरकरी और उसके अवयव के रूप में होती है? तो 28 का सही आंसर दोस्तों option number D zinc amalgam हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यक्स वाई के मध्य अभिक्रिया पर यौगिक वाई जेड बनता है तथा यक्स इलेक्ट्रॉन खोता है तथा वाई इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है। निम्नलिखित में कौन सा जेड नहीं दर्शाता है? इसका सही आंसर बताना है दोस्तों। उनतीस का सही आंसर क्या हो जाएगा कि उच्च गलनांक दर्शाता है, निम्न गलनांक दर्शाता है या गलित अवस्था में विद्युत चालकता या ठोस अवस्था में पाया जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी निम्न चालक गलनांक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यक्स वाई जेड इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दिया है, निम्नलिखित कौन सा कथन सही है? ठीक है, बताना है कौन सा कथन सही है। तो दो आठ दस यानी ये अक्रिय गैस हो जाएगी, ठीक है, और ये दोस्तों सात और दो, तो निम्नलिखित में से कौन सी धातु वाई धातु है, एक्स धातु है, जेड एक अधातु है, यक्स अधातु और जेड धातु है। तो दोस्तों बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो तीस का दोस्तों सही आंसर क्या हो जाएगा, ये दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, एक्स एक धातु हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, धातुएं समानता धातुएं समानता क्षारीय ऑक्साइड बनाती हैं। निम्नलिखित में कौन सी धातु एक उभयधर्मी ऑक्साइड बनाती है? धातुएं हमेशा दोस्तों कह रहा है क्षारीय ऑक्साइड बनाती है, लेकिन कौन सी उभयधर्मी ऑक्साइड बनाती है? तो आप सभी लोग जानते हैं जो एल, एल्युमिनियम ऑक्साइड होता है, जिंक ऑक्साइड होता है और पी बी ओ थ्री होता है, ये सभी दोस्तों उभयधर्मी ऑक्साइड होते हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समानता धातुएं विद्युत की चालक होती हैं, निम्नलिखित में कौन सा विद्युत का अच्छा चालक है? दोस्तों आप लोग जानते हैं कि जो अधातु होती है ग्रेफाइट ही है जो विद्युत की चालक होती है। और फुलरीन आप लोग जानते हैं कि इसका जो आकार होता है तो फुटबॉल के आकार होता है। हीरा दोस्तों सबसे कठोर होता है, इस ये आप लोग जानते हैं, ठीक है। और सल्फर आप लोग जानते ही हैं, ठीक है, इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, विद्युत तारों में विद्युत रोधी पदार्थ की एक परत होती है। विद्युत तारों में विद्युत रोधी पदार्थ की एक परत होती है, समानता उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये हमेशा जो विद्युत तारों की परत बनी होती है प्लास्टिक, ये पीवीसी की बनी होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी अधातु एक द्रव अवस्था में पाई जाती है? तो ब्रोमीन दोस्तों अधातु है, द्रव अवस्था में पाई जाती है, अधातु है, ठीक है। निम्नलिखित में कौन सी रासायनिक अभिक्रिया संपन्न होगी? इसका सही आंसर बताना है दोस्तों। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर पैंतीस, ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर जितने भी दोस्त C U S O four plus F E दे रहे हैं, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये क्वेश्चन कैसे लगे, पीडीएफ दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप लोगों को रिवीजन कर लेना है, क्योंकि ये question same to same option सहित RRC ग्रुप डी में दोस्तों पूछे जा रहे हैं, तो इन्हें आपको सारे क्वेश्चन रट के जाना है, ठीक है। तो thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद।